आज के इस टाइम में iit jee या फिर neet के कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का ऑप्शंस इतने सारे हो गए हैं कि ज्वाइन करते वक्त काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट होता है कि भैया अगर ऑफलाइन ज्वाइन करे तो कौन सा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करे और अगर ऑनलाइन ज्वाइन करे तो कौन सा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करे। हालांकि सिलेक्शन में कोचिंग इंस्टीट्यूट का रोल 20 से 30% ही होता है, पर एक अच्छा ट्रस्टेबल कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो आज की इस वीडियो में इसी कन्फ्यूजन को क्लियर करने की कोशिश की है। वीडियो शुरू करने से पहले क्या मैं एलिजिबल हूँ इस टॉपिक में बात करने के लिए, ये आप लोगों को भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये इंडिया है और इधर क्रेडेंशियल्स के बिना कोई किसी का नहीं सुनता। So those who are new in this channel, this is Angshuman Ghosh और मेरे neet यूजी में स्कोर 617 रहा है। 2019-20 में इंडिया के टॉप 2 offline coaching में से एक में मैंने एडमिशन लिया था और उसके बाद वाले अटेम्प्ट्स की तैयारी मैंने online coaching से किया है। तो आज के ये वीडियो उसी एक्सपीरियंस के आधार में बनाया गया है। और अगर आप लोग neet result reaction का वीडियो नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, एक बार चेक कर लेना। तो पहले आते हैं offline coaching के Advantages के बारे में। फर्स्ट, टीचर स्टूडेंट का कम्युनिकेशन गैप बहुत कम होता है। अगर कहीं पे भी आपका डाउट्स आए तो इंस्टेंटली उसी टीचर से आप डाउट क्लियर कर सकते हो। सेकंड, स्टूडेंट के बीच में एक स्टडी एनवायरनमेंट या फिर कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट बना रहता है। थर्ड, अगर किसी भी कारण से पढ़ने का मन ना करे तो अपने कॉम्पिटिटर फ्रेंड को मेहनत करते हुए देख के फिर से पढ़ने का मन करने लगता है। फोर्थ और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, आप अगर चाहो तो मोबाइल एडिक्शन से दूर रह सकते हो, क्योंकि ऑफलाइन क्लासेस में एज सच मोबाइल का यूज़ नहीं होने वाला है। अब offline coaching का Disadvantages के बारे में बताते हैं। फर्स्ट is high fees. 1.5 से 2 लाख तो कोचिंग वाले ही ले लेते हैं और खाने पीने रहने का खर्चा अलग, तो कुल मिला के 2.5-3 लाख वो भी एक साल में तो कहीं नहीं गए। सेकेंड, आपको डेमो लेक्चर्स की अवेलेबिलिटी नहीं होगा और आप अपने हिसाब से टीचर को सिलेक्ट नहीं कर सकते। थर्ड, टीचर की पढ़ाने की पेस को आप कंट्रोल नहीं कर सकते। फोर्थ, अगर किसी भी कारण से आपका कोई भी क्लास छूट गया हो तो आप सेम टीचर से दोबारा उसी क्लास को अटेंड नहीं कर सकते। फिफ्थ, बैड फ्रेंड सर्कल। अगर इस चक्कर में पड़ गए ना बॉस, तो पढ़ाई का काफ़ी नुकसान होने वाला है। अब आते हैं ऑनलाइन के Advantages में। फर्स्ट is lowest fees. आप 4 से 5 हज़ार में ही पूरे ईयर लॉन्ग कोर्स खरीद सकते हो। सेकेंड, आपको डेमो लेक्चर्स हर टीचर का अवेलेबल होगा। और इसी पॉइंट में और एक पॉइंट ऐड करना चाहता हूं कि इंडिया के टॉप फैकल्टीज भी ऑनलाइन में पढ़ा रहे हैं और अगर आप चाहे तो उन बेस्ट टीचर से भी आप पढ़ सकते हो। थर्ड, वीडियो लेक्चर का पेस आपके कंट्रोल में है। मुश्किल टॉपिक आप धीरे-धीरे पढ़ सकते हो और आसान टॉपिक को जल्दी निपटा के अपना टाइम सेव कर सकते हो। फोर्थ, ऑनलाइन क्लासेस में टाइम बहुत सेव होता है। और अब Disadvantages के बारे में बताते हैं।
First is mobile addiction. आपको क्लास मोबाइल में देखना पड़ता है और अगर किसी भी सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन के सामने आ जाए तो कब दो मिनट दो घंटे में कन्वर्ट हो जाता है पता ही नहीं चलता। सेकेंड इज़ टीचर और स्टूडेंट के बीच कम्युनिकेशन गैप बहुत ज़्यादा होता है। थर्ड, आपको बहुत ज़्यादा सेल्फ मोटिवेशन की ज़रूरत होता है क्योंकि आपके कंपटीटर्स कितने मेहनत कर रहे हैं इसका ट्रैक आपके पास नहीं होता है। अकॉर्डिंग टू मी ये था कुछ major points offline and online coaching के Advantages And Disadvantages को लेके। अगर आपको इंडिया के टॉप फैकल्टी से पढ़ना है तो ऑनलाइन जाना ही बेस्ट होगा, और अगर आपको एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट की ज़रूरत है तो ऑफलाइन जाना ही बेस्ट होगा। कीप इन माइंड कि आपके फैमिली के फिनेंशियल कंडीशन अच्छे हो, और अगर आपको टॉप फैकल्टीज भी चाहिए और एक स्टडी कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट भी चाहिए तो आप अपने फ्रेंड से कांटेक्ट कर सकते हो जो कि neet एस्पिरेंट्स है, और एक स्टडी एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हो अपना। और एक बात मैं जाते जाते कहना चाहता हूँ कि जब मैं ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में भर्ती हुआ था और जब मुझे कुछ समझ में नहीं आते थे या फिर डिमोटिवेशन का टाइम चलता था, तो मेरे दिमाग में एक और प्रेशर क्रिएट होता था कि मैं इतने सारे पैसे खर्च कर दिए अपने पेरेंट्स के। तो अगर आपके फैमिली का फिनेंशियल कंडीशन ठीक ठाक हो तो ही ऑफलाइन प्रेफर करना, नहीं तो ऑनलाइन ही बेस्ट है आप लोगों के लिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। बाय।